नमस्कार मैंनू रादर और ये नज़र डालते हैं दिन बर की हुई गतिवित्यों पर This news is brought to you by Medanta Medical Center जमो क्रोना माहमारी के चलते पिछले दो वर्षों से बंद पड़े स्कूल आज खुल गे पहली कक्षा से लेकर नोवी कक्षा तक के विद्यार्थों में स्कूल खुलने पर काफी उत्सा देखने को मिला वही स्कूल परबंधन की तरफ से भी विद्यार्थों के स्वागत के लिए विशेश परबंध किया गे थे आरेस्पुरा के नियू पब्लिक ब्रिलियंट स्केंडी स्कूल में आने वाले विद्यार्थों का तिलक लगाकर उनका स्वागत किया गया तता स्कूल में हवन यग भी किया गया वही जमू में स्कूल खुलने को लेकर बच्चों में भी खासा जोश देखने को मिला आरेस्पुरा से हमारे संबताता राज कुमार की ये खास रिपोर्ट परदर्शन कर रहे अस्ताई करमचारियों ने आज एक बर फिर अपनी लंबित मांगो के हक में जोड़दार परदर्शन कर डक्टर जुतिंदर सिंग के घर का घहराव करने की कोशिश की जिसे बाद में पुलीस ने नाकाम कर दिया और इसी बीच परदर्शन कारियों पर की तरफ से लाठी चार्ज में किया गया और पर्मोशन को खत्म करने का जो नीने लिया है उसे जल से जल वापिस किया जाए नहीं तो युवास सरकों पर उतरने को मजबूर हो जाएंगे तो इसके अंदर भी ऐसे पूरी डिरेक्ट जो है डिपार्टमेंटल प्रमोशन जम्मू कश्मीर की सरकार द्वारा की जाती है इसमें आज का छातर इसका पूरी दरह से विरोल कर रहा है जहां पूरे देश पर कंदर जो पचास इंटू पचास के रहश्यों के तरह 50% डिर करने के वाद यदि उसके अंदर लेक्ट जो पोस्ट ही नहीं है ज़िजनलाइज के टीचर्स ही की पोस्ट ही नहीं आएगी तो किस प्रकास से वो जो स्टूडेंट्स है या जो विद्यारती है जो इतनी डिग्रियां कफ्रीट करने के बाद वो नोतरी कहां पाएगा बेजबी के वरिश नेता राजिंदर शर्मा ने आज एक प्रेस वारता का आयजुन किया जिसमें उन्होंने जमेरी रिकॉर्ड घाइब होने सम्मंदी परशासन द्वारा की गई चापे मारी की सराहना की और इस कारे को करवाने के लिए उन्होंने डवेजर कमेश्व कारे को करवाया पूरे जमू शहर में यह गोरक दंदा बहुत देर से चल रहा था लेकिन किसी ने हिम्मत नहीं दिखाई और दिखाई तो सिर्फ रागव लंगर ने आप यह सोचिए कि पूरे जमू कुश्मीर में सत्रा हजार कनाल सत्रा हजार कनाल जमीन जो सरकारी है वो एंक्रोच की गई है एक कनाल नहीं दो कनाल नहीं सत्रा हजार कनाल बेज़बी हेड़कौर्टर तर्ग्यूटर नगर जमू में आजे कारिकरम के तहट परमुखो राजनीतिक व्यक्तियों ने भाश्पा की नीतियों से प्रभावित होकर पार्टी का दामर धाम लिया इस मोखे पर पार्टी परदेश अद्यक्ष रवेंदर रहना मुखे तोर पर माचूद थे जिन्हों ने पार्टी में शामिल हुए इन लोगों का स्वागत किया इसके अलाबा पार्टी के अने नेता भी माचूद रहे मैं श्रीमान अरुन कुमार जी को और इनके जितने भी साथी हैं बीडिसी चेयर परसंद अर्शादा मैडम जी और जितने भी सरपंच साहिवान है जो उस उत्तरबेनी परमंडल जुगिंदर जी और खड़ा मड़ाना के अनिल जी और उनके साथी जितने भी साथी आज भारत ये जनता पार्टी में शामिल हुए हैं मैं इनको मुबारक देता हूं बदाई देता हूं कि ये आज फिर से अपने घर में वापिस लोटे हैं शुरीरादा मादब टोसर जम्म कुश्मीर के चेर्मेन महंतर राज़िश बिटू ने बताया कि परदेशवर में महाशिवरातरी का तोहार धूमधाम के साथ मनाया जाएगा उन्होंने बताया कि आरसपुरा शेतर में सित्रशी मंद्रों में इसकी तयारिया जोरों शोरों से चल रहे हैं उन्होंने सभी शद्धालों से अप्रिल करते हुए कहा कि वे इस धार्मी कारक्रव में भड़ चड़ कर भाग ले पूजा होती है उसकी स्क्योटी की ववस्ता वहां सफाई की ववस्ता मुष्पर पतदकारी है द्यान दे और मैं समझता हूं कि इस वार जो शिवरातरी होने जा रही है कोबीड को ध्यान में रखते हुए तो है लेकिन जो सरकार के सोपी है उसमें थोड़ी सी डिलाई होने क जैसे कि उन्होंने स्कूल खोल रहे हैं, कालेज खोल रहे हैं तो हम चाहते हैं कि हम आपने अजोजन भी कर सकें। मैं आज आपके सामने शिक्षा के महतु पर अपने विचार आपके सामने रख रही हूं। वर्नबर 31 के पार्शोदर सरदार सुच्चा सिंग ने विकास कामों के तहट क्रिमेशन ग्राउंड में निर्मान कालेश शुरू करवाया, जिस पर 6 लख रुपे की राशी खर्च की जाएगी। इस मोके पर स्थानी लोग भी मजूद थे। जनता की बहुत देर से डिमांड थी, क्योंकि जो पहले जहां पर बातरूमर तूटियां थी, वो रोड खुला होने के कारण रोड में आगे थे। आज हमारे प्रयासूं से ये काम स्पूर्ण हो गया है। हम आगे भी जो लोगों की ओर डिमांड होगी, जहां की शिम्शान का अड़की जो भी रिक्वार्मेंट होगी हम उसको पूरा करेंगे। हम अपने प्रदान मंतरी निंदरवाई मोदीजी के कर्दमों पर चलते हुए सब का साथ, सब का विकास, सब का साथ उन्ही पाचिनों पर चलते हुए हम जो विकास की गाड़ी की रिफ्तार बहुत तेज गती से चल रही है जमू किश्मीर में। आज के समाचारों में फिलाल इतना ही दीजे जाज़त नमसकार।